तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको Samsung Galaxy F15 5G smartphone के बारे में बताने वाले हैं। पहले ही बोलना चाहूँगा कि ये स्मार्टफोन बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर होने वाला है। इस सेगमेंट में बहुत सारे लोग इसको परचेस करने वाले हैं और इस वीडियो में आपको इसका स्पेसिफिकेशन और आखिर में बताएंगे कि क्या आपको इस प्राइस पॉइंट में वाला स्मार्टफोन लेना चाहिए या फिर नहीं। तो आप वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। इस फोन में 6.5 inches super AMOLED full HD plus display जो 90 हर्ट्ज Refresh Rate को ये सपोर्ट करेगा और 800 पीक ब्राइटनेस तक इसका डिस्प्ले का ब्राइटनेस जा सकता है। डिज़ाइन एंड बिल्ड क्वालिटी में आते हैं तो पीछे के साइड में ऑब्वियसली आपको पॉलीकार्बोनेट बैक, जहां पे आप देख ही सकते हो कि थोड़ा ग्लॉसी फिनिश कलर्स वगैरह चेंज होता है अगर फ़ोन को इस प्रकार से इधर से उधर से करते हो तो। फ़ोन की बॉटम साइड की बात करें तो 3.5 mm jack, microphone, USB type C और स्पीकर दिखेगा। राइट साइड में आपको volume plus minus and power button दिखेगा और यही फिंगरप्रिंट है, मतलब कि साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट। ऊपर की तरफ आपको नॉइस कैंसिलेशन माइक्रोफोन भी दिया गया है जो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। लेफ्ट साइड में आपको सिम स्लॉट का छेद दिखेगा और ये हाइब्रिड वाला है, मतलब कि आप दो सिम कार्ड लगा सकते हो या फिर एक सिम कार्ड और एक माइक्रो एसडी कार्ड जो वन टीबी तक आप यूज़ कर सकते हो। माइक्रो एसडी कार्ड की मैं बात कर रहा हूँ। पीछे की तरफ कैमरा सेटअप है और डिज़ाइन देखोगे तो सैमसंग का जो फ्लैगशिप स्मार्टफोन है अभी का, उसी तरह का डिज़ाइन दिया गया है, तो देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। ट्रिपल कैमरा सेटअप है, 50 मेगापिक्सल का मेन, 5 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो। तो आपको इधर अल्ट्रा वाइड कैमरा दिया गया है, चाहे 5 मेगापिक्सल का क्यों ना दिया गया हो लेकिन दिया गया है, और 2 मैक्रो जो। और हाँ, सामने की तरफ आपको वाटर ड्रॉप या फिर यू शेप डिस्प्ले में आपको कैमरा नजर आएगा। ये मैं डिस्प्ले में बोलना भूल गया था तो फिर बोलना चाहूँगा कि इधर जो है आपको पंच होल कटआउट वाला डिस्प्ले नहीं, वाटर ड्रॉप या फिर यू शेप वाला डिस्प्ले मिलेगा, जिसके अंदर आपको 13 मेगापिक्सल वाला कैमरा दिखेगा सेल्फी। स्टोरेज और रैम वेरिएंट में आते हैं तो दो रैम वेरिएंट में अभी अवेलेबल रहेगा, एक चार जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी जिसका प्राइस उन लोगों ने तेरह हज़ार रुपये रखा है, और एक है छः जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी वाला जिसका प्राइस है फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़। मतलब कि देखा जाए जो चार जी बी वाला वेरिएंट है सिर्फ दो जी बी रैम एक्स्ट्रा लेने के लिए आपको डेढ़ हज़ार रुपये एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा और सिर्फ एक सौ अट्ठाईस जी बी वाला स्टोरेज ही मिल रहा है दोनों वेरिएंट में ही। और हाँ, U F S two point two वाला स्टोरेज है और दोनों रैम वेरिएंट में ही आप रैम बूस्ट का यूज़ करके रैम को बढ़ा सकते हैं। मतलब कि चार जी बी वाला जो वेरिएंट है उसमें आप चार G B extra RAM boost use कर सकते हो और जो छः जी बी वाला वेरिएंट है उसमें आप छः जी बी एक्स्ट्रा रैम को वर्चुअल रैम जो है उसमें आप एनेबल करके बढ़ा सकते हो। MediaTek Dimensity six one zero zero plus five G processor है, ये सिक्स नैनोमीटर के ऊपर बेस्ड है। ये जो प्रोसेसर होने वाला है इस प्राइस पॉइंट में सैमसंग जो दे रहा है मुझे बहुत ही पसंद आया। ये प्रोसेसर अगर आप छः जी वाला वेरिएंट लेते हो तो इसका एंटुटू स्कोर करीब चार लाख के आसपास आपको मिल जाएगा और अगर आप चार जी वाला वेरिएंट लेते हो वहाँ पे आपको साढ़े तीन लाख का एंटुटू स्कोर मिलेगा। तो प्राइस पॉइंट के हिसाब से देखा जाए तो स्कोर काफ़ी अच्छा होने वाला है। और ये जो प्रोसेसर है इसमें आप मीडियम ग्राफिक्स के ऊपर B G M I और जो आप मल्टीटास्किंग वगैरह करते हो स्मार्टफोन में, Instagram, Facebook, ट्विटर वगैरह चलाते हो, बड़े आराम से ये कर लेगा। प्रोसेसर बहुत ही अच्छा होने वाला है। 6000 मिली एम्पियर बैटरी है और 25 वाट का ये चार्जिंग सपोर्ट करता है, टाइप सी पोर्ट है। बैटरी वाइज देखा जाए तो आपका आराम से डेढ़ से दो दिन निकाल देगा नॉर्मल यूसेज अगर आप करते हो तो। तो बैटरी बैकअप काफ़ी अच्छा मिलने वाला है, ऊपर से एमोलेड होने वाला है। और हाँ, बोलना चाहूँगा कि आपको बॉक्स में सिर्फ केबल मिलेगा टाइप सी से टाइप सी, आपको एडाप्टर नहीं मिलने वाला। इन शॉर्ट आपको चार्जर नहीं मिलने वाला, आपको अलग से परचेस करना पड़ेगा। तो ये आप पहले ही जान लो। 25 वाट का मैक्सिमम है। ऑपरेटिंग सिस्टम में इस फ़ोन में आपको बहुत सारी चीज़ मिलने वाला है। पहली बात तो ये एंड्रॉयड 14 लेटेस्ट वाला है अभी का, जहाँ पे सैमसंग का ही ऑन ई वाई 6.1 वाला लेटेस्ट वर्जन आपको मिल रहा है। और इसमें आपको चार साल का मेजर अपडेट, ओएस वाला अपडेट आपको मिलता रहेगा। मतलब कि अभी एंड्रॉयड 14 पे चल रहा है स्मार्टफोन, तो एंड्रॉयड 18 तक आपको जो है मेजर अपडेट मिलने वाला है, ओएस अपडेट की मैं बात कर रहा हूँ। और सिक्योरिटी पैच अपडेट आपको पाँच साल तक मिलता रहेगा। मतलब कि इस फोन को आप एक बार खरीद लो तो चार साल तक आपको ओएस वाला अपडेट ही मिल रहा है भाई। मतलब कि बहुत टाइम तक ये वाला स्मार्टफोन में आपको ऑपरेटिंग सिस्टम का अपडेट मिलने वाला है, जो मुझे काफ़ी बढ़िया लगा। और सैमसंग का एक चीज़ बहुत ही खास है कि उनका सर्विस सेंटर आपको बहुत ही जगह पे अवेलेबल मिल जाएगा और अच्छा भी है देखा जाए बाकी अदर सर्विस सेंटर के हिसाब से मैं बात करूँ तो। कनेक्टिविटी की बात करें तो ऑब्वियसली 5G फ़ोन है, ड्यूअल 5G SIM card इसमें आप लगा सकते हो। देखा जाए तो 13 5G बैंड से तो इंडिया में कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला भाई, आप इस फ़ोन को खरीद लो तो 5G में कोई दिक्कत नहीं होने वाला। और ब्लूटूथ वर्जन 5.3 है, वाईफाई आप 5 गीगाहर्ट्ज़ मतलब कि ड्यूअल वाईफाई बैंड इसमें आप यूज़ कर सकते हो। ओके, अभी मेन मुद्दे की बात करते हैं कि क्या आपको ये वाला स्मार्टफोन चार जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी का जो वेरिएंट है तेरह हज़ार रुपये के हिसाब से परचेस करना चाहिए या फिर नहीं। तो ये सिर्फ मैं सैमसंग के लिए बोलूँगा कि आप इसको परचेस कर सकते हो। जी हाँ, बहुत ही ज़्यादा आपको एक बार इस फ़ोन में वैल्यू फॉर मनी मिल रहा है सैमसंग की तरफ से, वो भी इतना बड़ा ब्रांड है तो आप डेफिनेटली इसको बाय कर सकते हो। लेकिन कुछ चीज़ें मैं आपको जो है पॉइंट आउट करना चाहूँगा। पहली बात इसका डिस्प्ले, डिस्प्ले बहुत ही खास होने वाला है, डिस्प्ले में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन वाटर ड्रॉप नॉच डिस्प्ले है। अभी जो फैशन चल रहा है भाई पंच होल कटआउट वाला, जी हाँ मुझे मालूम है कि आईफोन वगैरह में है अभी भी नॉच चल रहा है, लेकिन इस प्राइस पॉइंट में भी एंड्रॉयड फ़ोन देखा जाए तो बहुत ही बजट फ़ोन में भी आपको पंच होल कटआउट वाला डिस्प्ले मिल रहा है, लेकिन इसमें आपको वाटर ड्रॉप का मिल रहा है। इसमें अगर आपको कोई परेशानी नहीं है तो डेफिनेटली आप इसको परचेस कर सकते हो। और एक बात की इसमें आपको सिंगल स्पीकर मिल रहा है, ड्यूअल स्पीकर नहीं है। तो यहाँ पर मुझे एक दिक्कत लगा कि अगर किसी को दो सिम कार्ड और एक माइक्रो एसडी कार्ड चाहिए तो वो इसमें नहीं कर सकते क्योंकि ये हाइब्रिड सिम स्लॉट है। और हाँ, सैमसंग का आफ्टर सेल सर्विस बहुत ही बढ़िया होने वाला है, तो आप डेफिनेटली इस फ़ोन को चार जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी अगर आपको ऑफर के साथ बारह तेरह हज़ार रुपये में मिल रहा है अभी के टाइम पे, इसको आप डेफिनेटली बाय कर सकते हो। सिर्फ सैमसंग के लिए मैं ये बात बोल रहा हूँ, लेकिन इसे जो आपको इस प्राइस पर में मिल रहा है फोर्टीन थाउजेंड फिफ्टीन थाउजेंड में, तो मुझे वहाँ पे थोड़ा दिक्कत लग रहा है आपको ये बोलने में कि आप उसको परचेस कर सकते हो, क्योंकि उस प्राइस पॉइंट में आपको दूसरे ब्रांड का अच्छा खासा स्पेक्स के साथ आपको स्मार्टफोन मिल रहा है। तो आप दूसरे ब्रांड की तरफ जाइए। अगर आपका बजट पंद्रह चौदह हज़ार रुपये है तो सिर्फ बारह हज़ार तेरह हज़ार रुपये ही है तो आप दूसरे ब्रांड की तरफ तो डेफिनेटली जा सकते हो, लेकिन सैमसंग का ही ब्रांड चाहिए इस प्राइस पॉइंट में तो ये वाला स्मार्टफोन ले सकते हो, वैल्यू फॉर मनी वाला है सैमसंग की तरफ से देखा जाए तो। और अगर आपको परचेस करना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पे जाके स्मार्टफोन को चेकआउट कर सकते हैं।